आचार है, मैं एक ऐसा गुप्त मंत्र जानना चाहता हूँ, जिससे जीवन के सारे सुप मुझे मिल जाएं, जिसके सिद्ध होते ही बड़े-बड़े खजाने खुल जाएं। क्या आप ऐसा मंत्र जानते हैं? महान मंत्रों को जानने के लिए महान साधना करने पड़ती है बड़ों। क्या तुम साधना के लिए तयार हो? मैं तयार हूँ। तो पहले कुछ वर्ष अगनी की सेवा कर। और उसके बाद मैं तुहें वह मंत्र दूँगा। वर्षों तक आचारे ने ब्रह्मचारी को शास्त्रों के शिक्षा दी। पर वह मंत्र न बताया। ब्रह्मचारी उतावला हो रहा था। एक दुन उससे रहा न गया और उसने गुरू के पास जाकर पूछी लिया। आचारे वर्षों तक मैंने आपकी आज्या में रहकर अध्यान किया। फिर भी आज तक आपने वह मंत्र न बताया। तुम इतने ही अधीर हो रहे हो तो आज मैं तुम्हें वह मंत्र बताता ह। आओ, अपने कान मेरे होटों के नजदीक लाओ, इस पर नेत्य ध्यान करना, जल्दी ही तुम्हें सारे खजाने मिल जाएंगे। यह क्या। यह मेरा ब्रह्म है या मेरे ही मंत्र की प्रतिध हने को। क्या मैंने मंत्र को सिद्ध कर लिया। ओम्हें। कौन है? ओम्हें, मैं गनेश हूँ। लो, नाम लेने से पहले भी ओम। और यह शब्द गुप्त है। वारे मेरे आचारे, वाह। बड़ा ठगा मुझे। रोज मुझसे सेवा करवाते रहे। आज देखता हूँ मैं आपको। ओम्हवति बिक्षाम देही। ओम। यह भी देख लो। ओमुप्त में बट रहा है। और मेरे आचारे के लिए गुप्त है। आज रामचरित मानस का पाठ यहीं समाप्त करते हैं। कल उत्तरकांड से प्रारम करेंगे। ओम। ओम। शांती ही। शांती ही। शांती ही। कहीं शुरू में ओम। कहीं अंत में ओम। और ओम। रहस्य है। लगता है छल हुआ है मेरे साथ। छलिया है मेरे आचारे। पर मैं भी कुछ कम नहीं। अपने एक एक दिन का हिसाब मैं सूथ समित लूँगा। आचारे। आचारे। क्या बात है बटुक। आचारे। मैंने आपसे गुप्त मंतर देने के लिए कह था। पर वो गुप्त कैसे हुआ। जब हर कोई उससे जानता है। मैंने वर्षों आपके पास रहकर साधना की। उसका ये फर्फ। बटुक, मैंने तुम्हें गुप्त मंतर ही दिया है। पर जैसे तुम जैसे अनेक शिश्य हैं, वैसे गुप्त मंतर देने वाले मुझ जैसे अनेक आचारे हैं। पर मेरे पास एक और गुप्त मंतर है, पर उसे पाने के लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। काम क्या है? मेरे आचारे ने मुझे या गुप्त मंतर मांगने पर दिया था। आज मैं तुम्हें दे रहा हूँ। बाजार में जाकर इसे बेचने की कोशिश करना। पर इसे बेचना नहीं। यदि तुम इसका सही मुल्ले, इसकी सही किमत जानकर आ गए, तो मैं तुम्हें वह दूसरा मंतर बता दूँगा। ये क्या है आचारे? मंतर का रहस्से। आचारे? लेलो आलू, टमाटर, प्याज, रामतुरई, भिंडी भाई, मैं ये बेचना चाहता हूँ। बटुक, मैं यहाँ खरीदने नहीं, बेचने वैठा हूँ। मेरे पास खरीदने के लिए कुछ भी नहीं है। बस ये कलाकृती है। इसका कुछ तो मूल्ले होगा। इसके बड़े में तुम जो चाहे दे दो। देख रहे हो ना, इसका वजन मेरे बाट के बराबर है। ये मेरे सबजियां तौनले के काम आ जाएगा। इसके बदले जो चाहे एक पावसेर लेलो। बस यही इसका मूल्य है। और क्या पूरी दुकान तुम्हे देदू। पत्थर के बदले और क्या लोगे। ये ना हो तो लो नहीं तो रास्ता ना पो। आओ, आओ, ब्राह्मन देवता। कहो क्या दिखाओं। बजाज मैं ये बेचना चाहता हूं। इसके बदले में तुम मुझे क्या दे सकते हैं। बहुनी होई नहीं कि ठगों से पाला पड़ गया। तु पागल है क्या। चल, भाग यहां से। अरे मेरा पत्थर तो लोटाओ। चाकू की धार तेज करने से ज्यादा इसका और क्या उप्योग हो सकता है। ब्रह्मचारी हो। इसलिए निराश नहीं करूंगा। हाँ, थोड़ा सा गुर दे सकता हूं मुझ मिठा करने के लिए। तो क्या इसकी कोई केमत नहीं है। ठोकरों में पड़े रहने वाले पत्थरों की क्या कीमत हो सकती है ब्राह्मन देवता। प्राह्मन देवता, क्या आप सच्मुच पत्थर ही बेचने आए हैं, कि कोई और अभिला आशा आपको यहां खीच लाई। मैंने सोचा यहां सबका सम्मान होता है। आप देश विदेश के व्यापारियों से मिलती है। शायद आपको पत्थरों की पहचान है। इसलिए मैं… ब्राह्मन देवता मैं गणिका हूँ, जोरी नहीं। आदमियों की खूब पहचान है, पर पत्थरों की नहीं। तुम्हें जो भिक्षा चाहिए तुम्हें मिल जाएगी। पर इस पत्थर के टुकड़े का मेरे लिए कोई उप्योग नहीं। देवी, ब्रह्मचारी इतना आग्रे कर रहा है तो रखी लीजे न। पत्थर पैर खिसने के काम तो आही सकता है। ऐसी गरलती ना करिएगा देवी। सोने के टुकड़े से अपने पैर का मेल साफ करने वाली नगरवदू पत्थर से पैर साफ करेगी। आपकी प्रतिष्ठा धूल में मिल जाएगी। जाओ ब्राह्मन देवता जाओ जाओ पत्थरों के पार्खी को ये ढेला दिखाओ। ये पत्थर तुम्हारे पास कहां से आया। तुम्हें इससे क्या मतलब। क्योंकि ये किसी बड़े धन्वान या किसी चोर के पास ही हो सकता है। ये मुझे मेरे आचारे ने दिया है। तुम इसका मूले बता। ब्रामन देवता। मैं तो एक मामूली जोहरी हूँ। शायद बड़े बड़े जोहरी भी इसका सही मूले नहीं आख पाएंगे। जितना मैंने अपने बाप दादाओं से सीखा है। उसके आधार पर कह सकता हूँ कि ये एक दुरलब रतन है। जरूर किसी समराथ ने गुरु दक्षना में तुम्हारे आचारे को ये रतन दिया होगा। इस गाउं में तो क्या राजधानी में भी मुश्किल से कोई इसका मूल्य दे पाएगा या खरीद पाएगा। जोहरी इसे बहु मूल्य बता रहा था और दूसरों के लिए ये पत्थर। आपने जानते हुए कि ये मूल्यवान है, मुझे इसे दूसरों के पास बेचने के लिए क्यों बेजा आचारे। ताकि तुम ओम का मूल्य जान सको। जैसे इस पत्थर का मूल्य हर कोई नहीं जान सका, यानि इसका मूल्य गुप्त है, हर कोई उससे नहीं आख सकता। केवल पार्खी आखें ही पैचान सकी कि यह पत्थर नहीं, रत्न है। उसी तरह ओम भी एक रत्न है जिसका मूल्य गुप्त है। जो नित्य ओम जप रहे होते हैं वे भी इसका मुल्य इसका रह से नहीं जान पाते